नमस्कार आप देख रहें एनिटीव इंडिया मैं हूँ अमित पालिट जम्मू कश्मीर के अलगावादी नेता मसरत आलम की रिहाई के मामले में एक नया मोड आ गया है सूत्रों के हवाले से इनिटीवी को जानकारी मिली है कि मसरत आलम को रिहाई करने का फैसला मुफ्ती मौमस सईद की सरकार ने नहीं किया जी हाँ, मुफ्ती मौम्मस सरकार ने नहीं किया था ये फैसला, ये फैसला उनके सत्ता में आने से पहले राज्य पाल के शाशन के दौरान हो गया था सूत्रों के मुताविक फरवरी में राज्य के ग्रियस अचीव सुरेश कुमार ने जम्मू के डिस्टिक मजिस्टेट को चिठ्थी लिखी थी और उस चिठ्थी में लिखा था कि मसरत आलम को पब्लिक सेफटी एक्ट के तहट हिरासत में रखने का आदेश निरत्थक हो गया यह आदेश सितंबर 2014 में जारी किया गया था डिस्टिक मजिस्टेट की ओर से एक चिठ्थी लिखी गई थी वो भी साथ तीन 2015 को स्पी जम्मू को लिखी गई थी यह चिठ्थी जिसमें लिखा है कि मसरत आलम को हिरासत में रखने के लिए सरकार से निर्देश नहीं मिले हैं इस खबर के आने से पहले तक यह माना जा रहा था कि आलम की रिहाई का आदेश मुफ्ती मौम्मस सरकार ने दिया था और इसके फैसले के खिलाफ सरकार में साजेधार बीजेपी ने विरोध भी जताया खुद प्रधान मंत्री ने संसत में कहा था कि बीजेपी के सहमती से यह फैसला नहीं लिया गया है हाला कि मसरत आलम को रिहा करने का अश्रे मुफ्ती मौम्मस सईद ले रहे हैं इस पूरे मामले में नया मोड आने से कई सवाल भी उठ रहे हैं जो आपको बताती हैं सवाल कौन से हैं जो अब पूछे जाएंगे क्या गेंद्रिय ग्रिह मंत्राले को जानकारी नहीं थी क्या केंद्रिय ग्रिह मंत्राले को उसकी जानकारी नहीं थी आखिर पीडीपी ने सच का खुलासा क्यों नहीं किया क्या पीडीपी इसका श्रेह लेना चाहती थी और मसरत आलम कौन है ये भी आपको बता देते हैं जिसको लेकर इतना हंगामा है 1990 में ही मुस्लिम लीग का गठन किया गया था करीबी है मसरत आलम 2010 में भारत विरोधी मुहीम चलाने का आरोप है सरकार ने 10 लांका इनाम भी रखा था 2010 में ही मसरत आलम गिरिफतार भी हुआ